आज हम बच्चों के लिए एक सुंदर सा डिज़ाइन लेके आए हैं। हमने किस तरीके से बनाया है इसकी वीडियो शुरू करेंगे पूरे चार्ट के साथ। दो सिलाई हमने सफ़ेद से, दो नीले से, दो लाल से, दो सफ़ेद से बिन लिया है। अब यहाँ से हम डिज़ाइन डालेंगे। एक फंदा लाल से बिन लेंगे, फिर तीन फंदे सफ़ेद से, एक, दो, तीन, फिर दो लाल से, एक, दो, फिर एक सफ़ेद से, फिर दो लाल से, एक, दो, फिर तीन सफ़ेद से, एक, दो, तीन। पूरी सिलाई में हमारे साठ ही फंदे थे, एक फंदा हमने इसमें बढ़ा लिया है, इकसठ फंदे हैं। बारह फंदों का ये डिजाइन बन रहा है, एक डिजाइन पूरा हो गया। एक फंदा लाल, तीन सफ़ेद, दो लाल, एक सफ़ेद, दो लाल, फिर तीन सफ़ेद, पूरे हो गए बारह फंदे। बारह फंदों का एक डिजाइन पूरा हो गया। फिर उसी तरीके से रिपीट करेंगे। एक लाल बिन लेंगे, फिर तीन सफ़ेद, एक, दो, तीन, फिर दो लाल, एक, दो, फिर एक सफ़ेद, फिर दो लाल, एक, दो, फिर तीन सफ़ेद, एक, दो, तीन। दो डिजाइन पूरे हो गए। बारह फंदों का एक डिजाइन ये पूरा हो गया, बारह फंदों का एक डिजाइन ये पूरा हो गया। अब इसी तरीके से पूरी सिलाई को हम बिन लेंगे। लास्ट में एक फंदा लाल से बिनेंगे। यहाँ से शुरू में एक फंदा लाल से बिना, लास्ट में भी एक फंदा लाल से बिनेंगे। अब दूसरी सिलाई में जो एक फंदा लाल है इसे लाल ही बिन लेंगे, दो फंदे सफ़ेद। हमने तीन फंदे सफ़ेद बिने थे, दूसरी लाइन में दो बिनेंगे, एक, दो। जो ये सफ़ेद है इसको लाल बिनेंगे, एक, दो, तीन। तीन ये लाल बिन दिए, जो बीच का सफ़ेद था इसको भी लाल बिनेंगे।
चार हो गए, पाँच, छ, सात। सात फंदे हमने ये लाल बीन लिए। अब दो फंदे सफ़ेद, एक, दो। एक फंदा जो सब ये लाल था इसे लाल ही बीनेंगे। फिर दो फंदे सफ़ेद, एक, दो। फिर ये फंदे को लाल बीनेंगे। ये लाल फंदे तक हमारे बारह फंदे हो गए हैं। बारह फंदों का एक डिजाइन हमारा ये पूरा हो गया। अब यहाँ से दूसरा डिजाइन शुरू हो रहा है। दो फंदे हमने ये सफ़ेद से बीन लिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात फंदे लाल से हो गए। फिर दो फंदे सफ़ेद, एक, दो, फिर एक फंदा लाल। दो डिजाइन हमारे कंप्लीट हो गए। एक डिजाइन ये बन रहा है, एक ये बन रहा है। इसी तरीके से बाकी डिजाइनों को भी हम बना लेंगे। दूसरी सिलाई में हमने एक लाल, दो सफ़ेद, फिर सात लाल, फिर दो सफ़ेद, पूरे बारह फंदे हो गए। बारह फंदों का एक डिजाइन पूरा हो गया। दूसरे डिजाइन के लिए फिर इन्हीं फंदों को रिपीट कर लेंगे। अब ये तीसरी लाइन, तीसरी लाइन में सेम यही फंदों को रिपीट करेंगे। एक लाल, दो सफ़ेद, सात लाल, दो सफ़ेद, पूरे बारह फंदों का डिजाइन हो जाए। तीसरी लाइन में जो लाल था उसके ऊपर हमने लाल ही बीन लिया, जो सफ़ेद था सफ़ेद बीन लिया। अब चौथी लाइन बिनेंगे। ये लाल है, पहला फंदा इसे लाल बीन लेंगे। फिर ये दो फंदे हमने सफ़ेद बीने थे, एक, दो, एक ये लाल फंदे को हम सफ़ेद बीन लेंगे। तीन फंदे हमने सफ़ेद बीन लिए। अब पांच फंदे लाल बीनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पांच फंदे हमने लाल से बिन लिए। एक फंदा शुरू का लाल जो था हमने सफ़ेद बिन लिया, एक लास्ट का जो लाल है उसे सफ़ेद बिन लिया। एक, दो, तीन, पूरे बारह फंदे हो गए। बारह फंदों का एक डिजाइन हमारा है पूरा हो गया। अब फिर यही फंदों को फिर रिपीट करेंगे। एक फंदा लाल, एक, दो, एक लाल फंदे को सफ़ेद बिन लेंगे, तीन सफ़ेद हो गए। अब पांच लाल बिनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर तीन सफ़ेद, एक, दो, तीन, फिर बारह फंदे हो गए। बारह फंदों का दूसरा डिजाइन बन गया है। अब यहाँ से तीसरा डिजाइन शुरू करेंगे। सेम इसी तरीके से पूरी सिलाई बिन लेंगे। अभी फोर्थ सिलाई में एक लाल, तीन सफ़ेद, पांच लाल, तीन सफ़ेद, पूरे बारह फंदों का डिजाइन। फिर दूसरी डिजाइन में फिर इसी को रिपीट करेंगे। अब पांचवी लाइन में हमारा डिजाइन चेंज हो जाएगा। अभी तक हम शुरू का फंदा लाल बिन रहे थे, अब ये दो फंदे सफ़ेद बिन लेंगे, एक ये लाल वाला सफ़ेद और एक सफ़ेद वाला सफ़ेद। दो फंदे सफ़ेद, फिर तीन फंदे लाल, एक, दो, तीन, तीन फंदे लाल, फिर तीन सफ़ेद, एक, दो, तीन, फिर तीन लाल, दो, तीन। पूरी सिलाई तीन फंदे सफ़ेद, तीन लाल, तीन सफ़ेद, तीन लाल करके बिनना है। शुरू में हमने दो फंदे सफ़ेद बिने और लास्ट में भी दो फंदे सफ़ेद बिन लेंगे। दो फंदे सफ़ेद, तीन लाल, तीन सफ़ेद, तीन लाल, इसी तरीके से पूरी लाइन बिन लेंगे। लास्ट में दो फंदे सफ़ेद।
जो बीच के फंदे ये लाल थे, ये हमने तीन फंदे सफ़ेद बिन लिए हैं। इस तरीके से हमें डिजाइन बनाना है। पूरा यहाँ से इस सिलाई से हमारा डिजाइन चेंज हो गया। नीचे से एक लाल बनते हुए आ रहा था, यहाँ से सफ़ेद हो गया। अब हम छठी सिलाई बिनेंगे। चार सिलाई हमने एक फंदा ये लाल बिना, अब चार सिलाई ये वाले फंदे को हम सफ़ेद से बिनेंगे, फिर चार सिलाई फिर लाल से ही बिनेंगे जो बीच में बिन रहे हैं। चार सिलाई लाल से बिन लिया, अब चार सिलाई सफ़ेद से। पहला फंदा सफ़ेद से बिन लिया एक, फिर ये तीन फंदे हमने लाल से बिने थे तो एक फंदा इसको भी लाल से बिन लेंगे, यानी कि चार फंदे, एक दो तीन चार, चार फंदे हमने लाल से बिन लिए। फिर ये तीन फंदे हमने सफ़ेद से बिने थे, एक फंदा हम सफ़ेद से बिन लेंगे, बीच वाले फंदे को लाल से, फिर ये सफ़ेद था इसे सफ़ेद से, फिर ये तीन लाल से हैं, एक सफ़ेद वाले को लाल बिनेंगे तो हम चार लाल बिन लेंगे। एक दो तीन चार, चार सिलाई ये हमने लाल से बिना, अब चार सफ़ेद से, ये फंदे को हम सफ़ेद बिन लेंगे। एक डिजाइन कंप्लीट हो गया। अब यहाँ से सेम उसी तरीके से दूसरा डिजाइन बनेगा। एक सफ़ेद से बिन लिया, चार फंदे लाल से, एक दो तीन चार, फिर एक सफ़ेद से, ये बीच वाले को लाल से बिन लेंगे, फिर एक सफ़ेद से, फिर चार फंदे लाल, एक दो तीन, तीन ये लाल से ही बिने हैं, लाल बिनने हैं, एक सफ़ेद वाले को लाल बिनेंगे, फिर ये सफ़ेद, दो डिजाइन कंप्लीट हो गए। अब ये पूरी सिलाई बिन लेंगे। छठी सिलाई में हमने एक सफ़ेद, चार लाल, एक सफ़ेद, एक लाल, एक सफ़ेद, चार लाल, पूरे बारह फंदे हो गए। फिर सेम जो हमने छठी सिलाई में बिना है वही सातवीं सिलाई में हमने रिपीट कर लेना है।
पहला फंदा सफ़ेद है तो सफ़ेद बिन लेंगे, फिर ये चार फंदे लाल हैं तो लाल, फिर सफ़ेद, फिर लाल, फिर सफ़ेद, फिर लाल। इसी तरीके से पूरी सिलाई रिपीट कर लेंगे। अब ये आठवीं सिलाई बिनेंगे। एक जो सफ़ेद था उसे सफ़ेद बिन लेंगे, जो लाल है इसे भी सफ़ेद बिन लेंगे। दो सफ़ेद, तीन लाल, ये तीन लाल, फिर तीन ये सफ़ेद बिनने। एक, दो, तीन, फिर तीन लाल, फिर तीन सफ़ेद, फिर तीन लाल। इसी तरीके से पूरी सिलाई बिनेंगे। जो हमने ये पांचवी सिलाई में बिना था, ये पांचवी सिलाई यही रिपीट करनी है। ये पांचवी सिलाई में हमने दो सफ़ेद, तीन लाल, तीन सफ़ेद, तीन लाल बिना है, वही आठवीं सिलाई में करना है। दो सफ़ेद, तीन लाल, तीन सफ़ेद, तीन लाल। चार सिलाई हमने ये लाल से बिना, फिर ये चार सिलाई सफ़ेद से। अब यहाँ से हम फिर लाल से बिनेंगे इस फंदे को, ये वाला फंदा बीच का, जो ये नीचे से एक फंदा आ रहा है, चार हमने लाल से बिने थे, चार सफ़ेद से, अब चार फिर लाल से आएंगे। पहला फंदा अब ये यहाँ से हम इसे चेंज करेंगे, इसको फिर लाल से बिनेंगे, क्योंकि चार सिलाई हमने सफ़ेद से बीन लिया है। तीन सफ़ेद से बिनेंगे, एक, दो, तीन। फिर जो ये तीन सफ़ेद वाले हैं, ये एक यहाँ से, एक यहाँ से, यानी कि पूरे पांच फंदे हम लाल से बिनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे, फिर तीन फंदे सफ़ेद से, एक, दो, तीन। अब जो ये फंदा नीचे से आ रहा था, अब इसको यहाँ पर फिर चेंज करेंगे, यहाँ लाल से बिनेंगे इस फंदे को। लाल से बिन लिया, पूरा बारह फंदों का डिजाइन हो गया। अब इसको पूरी सिलाई इसी रिपीट करेंगे।
जो हमने फोर्थ रो बनाई थी, एक लाल, तीन सफ़ेद, पांच लाल, तीन सफ़ेद, सेम वही फिर नाइन्थ रो में रिपीट हो जाएगा। अब दसवीं सिलाई में जो हमने दूसरी और तीसरी सिलाई बुनी थी वही रिपीट होगी। पहला फंदा लाल से बिना था, लाल, फिर दो सफ़ेद, एक, दो, फिर ये सफ़ेद को लाल बिनेंगे और ये सफ़ेद को लाल बिनेंगे, जिस तरीके से हमने यहाँ पर बिना था, दूसरी और तीसरी सिलाई। फिर ये सात लाल से, एक, दो, तीन, ये फंदे ज़्यादा हैं, सात फंदे हैं, तो ये धागा हमारा पीछे से लंबा आ जाता है, इसलिए इसे इस तरीके से एक बार इस तरीके से ले लें। छः फंदे, एक यहाँ से सफ़ेद को बिन लेंगे, सात, जो हमने दूसरी सिलाई और तीसरी बिनी थी वही सिलाई दसवीं और ग्यारहवीं में वही रिपीट करेंगे। फिर ये दो सफ़ेद, फिर एक लाल, इस तरीके से जो हमने दूसरी सिलाई और तीसरी में दो सिलाई सेम रिपीट की थी वही हम दसवीं और ग्यारहवीं में वही रिपीट करेंगे। जो नीचे का डिज़ाइन आ रहा है, ये जो नीचे का डिज़ाइन है यही ऊपर आ रहा है। ग्यारह सिलाई है हो गई है। अब बारहवीं सिलाई में हम जो हमने शुरू में स्टार्ट किया था, शुरू की लाइन वही हम ऊपर बारहवीं सिलाई में करेंगे। एक फंदा लाल से, फिर तीन सफ़ेद से, दो ये सफ़ेद बिने थे ये सफ़ेद बिन लेंगे, एक ये लाल फंदे को सफ़ेद, दो फंदे लाल से, एक, दो, फिर एक फंदा सफ़ेद से, फिर दो फंदे लाल से, एक, दो, फिर तीन फंदे सफ़ेद से, एक ये लाल को सफ़ेद बिन लेंगे, दो जो सफ़ेद हैं ये सफ़ेद, फिर ये फंदा हम लाल।
जो हमने शुरू में बिना था। शुरू में भी हमने एक लाल, तीन सफ़ेद, फिर दो लाल, फिर बीच में एक ही सफ़ेद, फिर दो लाल, फिर तीन सफ़ेद। सेम वही हमने लास्ट में भी रिपीट कर लेना है। बारह सिलाई का डिज़ाइन हमारा पूरा हो गया। जो हमने नीचे से दो सफ़ेद, दो नीला, दो लाल, दो सफ़ेद, इस तरीके से सेम इसे ऊपर भी बिन लेंगे। डिज़ाइन हमने पूरा बना लिया है। हमने पांच फूल बनाए हैं। अगर आप लोग ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो बारह फंदों का एक फूल बन रहा है, तो आप लोग जितने फूल बनाना चाहते हैं उतने फंदे इसमें बढ़ा सकते हैं।
अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें। नए नए डिज़ाइनों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।